Hi everyone, welcome to online classes for chemistry madchem class. Madchem classes आप सभी के लिए बैचेस IIT JAM chemistry 2021 के लिए, CSIR NET chemical science दिसंबर 2021 के लिए और gate chemistry 2022 के एग्जाम्स के लिए स्टार्ट किए जा रहे हैं। तो ये जो नए ऑनलाइन कोर्सेज madchem classes आप सभी के साथ ला रही है, अगर आप इन ऑनलाइन कोर्सेज को ज्वाइन करने पर अगर आपकी ऑल इंडिया रैंक टॉप थ्री में आती है, आपको madchem के क्लासेस की तरफ से एक लाख का गिफ्ट और एक लैपटॉप साथ में आपको दिया जाएगा अगर आपकी टॉप थ्री में रैंक आती है तो। IIT JAM chemistry 2022 के लिए आपको कंप्लीट सिलेबस के वीडियो लेक्चर्स जो कि टोटली न्यू रिकॉर्डेड होंगे, जिनके डेमो लेक्चर्स आप madchem के ऐप में दे सकते हैं, उसका लिंक यहां पर आपको शो कर रहा होगा, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक को डाउनलोड करके आप madchem के नए ऑनलाइन कोर्स की डेमो क्लासेस आप फ्री ऑनलाइन कोर्स में देख सकते हैं, जिसमें आपको वीडियो लेक्चर्स में complete syllabus with so many questions उसी वीडियो लेक्चर्स के दौरान ही बीच बीच में ही असाइनमेंट्स, डीपीपीज के थ्रू आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस कराई जाएंगी इन वीडियो लेक्चर्स में। इसके साथ साथ आपको जैसे अगर आप वीडियोस को देखते हैं उसके बाद आपका जो नेक्स्ट पॉइंट होगा वो होगा असाइनमेंट्स। आपको अपडेटेड असाइनमेंट्स मिलेंगे, नए असाइनमेंट्स मिलेंगे, हर टॉपिक के 50, 100, 200 क्वेश्चंस के असाइनमेंट्स मिलेंगे और उनका पीडीएफ सॉल्यूशन के साथ साथ उनकी आंसर कीज भी आपको ऐसा पीडीएफ में आपको प्रोवाइड की जाएंगी। अगर इसके बाद बात करें कि अगर आप लेक्चर्स देखते हैं, असाइनमेंट करते हैं और जो आपके मन में डाउट्स होते हैं उसके लिए आपको madchem classes के इन ऑनलाइन कोर्सेज में एक्टिव डाउट सेशंस मिलेंगे, डेली एक्टिव डाउट सेशंस आपको मिलेंगे। आप पर डे अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स के थ्रू। इसके बाद अगर बात करें ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज की, तो आपको एक बिल्कुल नई और अच्छे तरीके से बनाई हुई ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज भी इस कोर्स में प्रोवाइड की जाएगी। तो madchem classes का ऐप डाउनलोड करना है और madchem classes के ऐप को डाउनलोड करके उसके स्टोर ऑप्शन में जाना है और स्टोर ऑप्शन में जाने के बाद वहां पर आपको पहले तो एक फ्री ऑनलाइन कोर्स दिखेगा। होपफुली आप में से बहुत लोग फ्री ऑनलाइन कोर्स में पढ़ भी रहे हैं, तो आप फ्री ऑनलाइन कोर्स में एक तरीके से वीडियोस का डेमो ले सकते हैं। आपके कोर्स की फीस सिक्स थाउजेंड रुपीज रहेगी, आपके IIT JAM के कोर्स की फीस सिक्स थाउजेंड रहेगी, आपके CSIR-NET की कोर्स सिक्स थाउजेंड रहेगी एंड gate chemistry की जो आपकी फीस रहने वाली है वो सेवन थाउजेंड आपकी फीस रहेगी। तो आपके रेगुलर इंटरेक्टिव आपके जूम क्लासेस आपकी होती रहेंगी, जिसमें आपके साथ रेगुलरली वीकली या फिर फिफ्टीन डेज में आपके साथ इंटरेक्शन लगातार madchem टीम आप सभी के साथ बनाकर रखेगी। आप जैसे ही कोर्स को ज्वाइन करते हैं तो एक ओरिएंटेशन क्लास भी होगी, वहां पर भी हम आप सभी के साथ जूम मीटिंग में आप सभी से मिलेंगे और आपको एक शेड्यूल के हिसाब से ही पढ़ाया जाएगा। आपको बताया जाएगा कि अगले पंद्रह दिनों में आपको इन टॉपिक्स को कंप्लीट करना है और इन टॉपिक्स के असाइनमेंट सॉल्व करने हैं और पंद्रह दिन बाद इस टॉपिक का आपका ये टेस्ट होने वाला। Thank you so much guys. इस वीडियो को सारे दोस्तों के साथ शेयर करिए। फीस में डिस्काउंट आपको बता ही दिया है मैंने, और अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर madchem के नए हैं तो प्लीज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें and don't forget to the to press the bell icon. Thank you so much guys.
So hello everyone, welcome back to the YouTube channel of madchem classes. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल madchem classes में। और चलिए कंटिन्यू करते हैं हम लोग Organometallics चैप्टर को। सो एक्चुअली थोड़ा घर में कुछ लोगों की तबीयत नहीं सही थी, इस वजह से थोड़ा मैं बाहर चला गया था, तो दो दिन दो दिन से madchem में क्लासेस नहीं चल रही थी और आज भी वापस आने में थोड़ा लेट हो गया। सो होपफुली आपने दो दिन की छुट्टियां एंजॉय करी होंगी। चलिए भाई क्लासेस को आगे फिर दी फर्दर कंटिन्यू करते हैं। और लास्ट क्लास में हम लोगों ने मेटल कार्बीन्स को पढ़ा था, तो मेटल कार्बीन्स में ही हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक और एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ कार्बीन्स हमें पढ़नी है, फिर मेटल कार्बीन्स का यूज कहाँ होता है, उन रिएक्शंस को आज हम लोगों को इस लेक्चर में पढ़ना है। तो एक बार फिर से सब मैं आप सभी से आग्रह करना चाहूंगा कि अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो एक बार सेशन शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जिनके साथ आप जुड़कर लेक्चर्स को पढ़ते हैं, या फिर आप सेशन कुल मिला के शेयर कर दीजिए, तो फिर जल्दी जल्दी हम लोग लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं। सो एक मिनट का मैं समय लूंगा और फिर हम लोग अपना स्टार्ट कर देंगे लेक्चर को आज के। सो जल्दी जल्दी भाई सेशन को आप लोग शेयर कर दीजिए और उसके बाद क्लास को स्टार्ट कर दिया जाता है, ठीक है। और ब्राइटनेस में, वॉइस में कोई भी कहीं पर कोई भी कमी अगर आपको कोई भी आ, कोई चीज भी अगर आपको लग रही हो वीडियो क्वालिटी में, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, मुझसे भी यहाँ पर आपके हिसाब से एडजस्ट कर दिया जाएगा। तो आज हम लोग को क्या पढ़ना है, जो हम लोग कार्बीन्स पढ़ रहे थे, हम लोग इससे पहले क्या पढ़ रहे थे लास्ट लेक्चर में, एक बार मैं क्विक रिवीजन करा देता हूँ लास्ट लेक्चर का। हम लोगों ने इससे पहले कार्बीन्स को ओपन किया था कि कार्बीन्स क्या होती हैं। कार्बीन्स को हम लोगों ने स्टडी किया था और कार्बीन्स में हम लोगों ने दो टाइप की कार्बीन्स पढ़ी थी, अपनी फिशर कार्बीन, क्या पढ़ा था हम लोगों ने, फिशर कार्बीन्स क्या होती है, फिशर कार्बीन, और दूसरी थी आपकी श्रॉक कार्बीन्स। तो फिशर और श्रॉक कार्बीन्स का हम लोगों ने डिटेल्ड स्टडी करी थी, उनकी प्रॉपर्टीज पढ़ी थी, उनकी रिएक्शंस पढ़ ली थी, सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ ली थी। तो अभी क्या है कि हमारे पास एक और स्पेसिफिक टाइप ऑफ कार्बीन्स हमारे पास अवेलेबल होती है, उसका नाम होता है N Hetero Carbenes. तो ये दोनों कार्बीन्स तो हमें पढ़नी होती हैं। तीसरा हमारे सिलेबस में इतना ज्यादा इसका यूज नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत जो क्वेश्चन है, थोड़े बहुत जो पॉइंट्स हैं आपको वो आने चाहिए, ठीक है। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं आपसे पूछता हूं, एग्जांपल के तौर पर मैं आपसे कह देता हूं कि जैसे एग्जांपल क्या जो दूसरी कार्बीन्स हम लोग को पढ़नी है उन्हें एनएचसीज कहा जाता है। क्या कहा जाता है, एनएचसीज। तो आज हमें इस एनएचसी को पढ़ना है और उसके बाद ये जो कार्बी कार्बीन वाला पार्ट है हमारे पास, जो कार्बीन वाला पार्ट है, इसका यूज समझना है कि आखिरकार कहां कहां इसका यूज होता है और उन यूज की जो रिएक्शंस हैं वो आपको आज कार्बीन से पढ़नी है। तो इनसे भी क्वेश्चंस आपके आते हैं रिएक्शन से आपके एग्जाम में, नेट गेट जैम में। तो इसलिए एनएचसीज क्या होती हैं, N Hetero Carbenes क्या होती हैं, चलिए ये पढ़ लेते हैं। N hetero N hetero carbenes, N hetero carbenes मतलब ये कार्बीन कार्बीन्स तो ये कार्बीन्स होते हैं जिन पे कार्बन के साथ नाइट्रोजन का लिंकेज अवेलेबल होता है, तो एन हेट्रो एटम अवेलेबल होता है, इस वजह से हम इन्हें क्या कहते हैं, एन हेट्रोकार्बीन्स कहते हैं। और ये एन हेट्रोकार्बीन्स बहुत ही strong basis, basic in nature होता है। इनके जो नॉर्मल नेचर होता है ये बहुत ही स्ट्रांगली बेसिक होती हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग बेसिक इन कैरेक्टर होती हैं। इनका जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग नेचर होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है, इतना ज्यादा स्ट्रांग होता है कि इवन ये मोस्ट बेसिक फॉस्फीन से, मोस्ट बेसिक फॉस्फीन्स जो होती है ना, मोस्ट बेसिक फॉस्फीन कौन सी होती है? मोस्ट बेसिक फॉस्फीन आपकी फॉस्फीन के साथ टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप अगर लगा दिया जाए, पी टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप का होल थ्राइस, इससे भी ज्यादा बेसिक नेचर की होती हैं आपकी क्या, एन हेट्रोकार्बीन्स। तो इनके बारे में बस इसी प्रॉपर्टी से रिलेटेड आपको थोड़ा सा हमें स्टडी करनी है आज के लेक्चर में, और इसी से हम लोग धीरे-धीरे आगे बढ़ते हुए चलेंगे। तो एक बार भाई एक, आ जाइए सब लोग और सेशन को शेयर कर दीजिए अगर अभी तक भी सेशन को शेयर नहीं किया है। और वैसे भी हम बहुत लेट आपसे कनेक्ट हुए हैं तो हो सकता है आज हर कोई कनेक्ट ना हो पाए, but I will try to cover up all the things. एक बार कमेंट करके तो बता दो कि कोई है भी कि नहीं, किसी का कोई कमेंट नहीं आ रहा है। सो एक बार कमेंट करके बता दीजिए कि हाँ भाई लेक्चर को स्टार्ट किया जाए। सो वंस प्लीज कमेंट करिए आप लोग भाई। और चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। हमारा पहला पॉइंट है क्या है, एन हेट्रोकार्बीन्स। तो जैसा कि मैंने आपको बताया इन एन हेट्रोकार्बीन्स में कि फॉस्फीन क्या होती है, बहुत यूजफुल स्पेक्टेटर लिगेंड्स होते हैं। आपने हर जगह फॉस्फीन्स को देखा ही होगा, और फॉस्फीन का हम लोगों ने एक डिटेल स्टडी भी करी थी कि इतने इतने पॉइंट्स होते हैं, ये ये पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। फॉस्फीन्स की ऑर्डर को हम लोगों ने पढ़ा हुआ है। तो फॉस्फीन लिगेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी कैटलिस्ट में आप देखोगे, कहीं पर भी देखोगे तो फॉस्फीन लिगेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट लिगेंड्स होते हैं, क्योंकि अगर आप ट्राई सब्स्टिट्यूटेड फॉस्फीन्स यूज करते हो, और ट्राई सब्स्टिट्यूटेड फॉस्फीन्स में हम लोग क्या कर सकते हैं कि वहां पर बल्कि लिगेंड्स का यूज कर सकते हैं जब उनका ट्राई सब्स्टिट्यूशन किया जाए, जिसकी वजह से क्या होता है, ये एक स्टेरिकली बल्कि लिगेंड्स होते हैं और जो हेल्प करते हैं कैटलिसिस में। कैटलिसिस में क्या होता है कि कैटलिसिस में ऐसा इन जनरल ऐसी रिएक्शंस होती है कि आपका कैटलिस्ट क्या करता है, स्टार्टिंग में अपना किसी एक लिगेंड को ब्रेक करता है और उससे उस कैटलिस्ट की एक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, या फिर ऐसे ही कुछ ना कुछ रीजंस हमेशा रहते हैं जिस वजह से हमारे पास जो फॉस्फीन्स होती हैं वो बहुत स्ट्रांग, बहुत ही बढ़िया स्पेक्टेटर लिगेंड्स का काम करती हैं। और उनका काम क्या होता है, उनका काम होता है मेटल को अच्छा स्टेरिकली स्टेरिक बनाना, ताकि स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से वो जो इनिशिएशन होता है कैटलिस्ट का, क्योंकि कई बार तो ऑक्सीडेटिव एडिशन से रिएक्शन से हम लोगों ने पढ़ी थी, सोनोगोसिरा कपलिंग पढ़ी थी ना, सोनोगोसिरा कपलिंग में क्या हुआ था कि स्टार्टिंग में ऑक्सीडेटिव एडिशन हुआ था, लेकिन हर जगह ऑक्सीडेटिव एडिशन नहीं होता है, तो कहीं कहीं पर स्टार्टिंग में आपका लिगेंड डिसोसिएट करता है, जिसकी वजह से ट्राई सब्स्टिट्यूटेड फॉस्फीन्स एक अच्छा स्पेक्टेटर लिगेंड का काम करती हैं, ठीक है ना। और, और इनका यूज बेसिकली होमोजीनियस कैटलिसिस में होता है। तो आपको देखिए एक पॉइंट यहां पर आपको दिख रहा होगा होमोजीनियस कैटलिसिस, और अगर आप अपने सिलेबस को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि हमें होमोजीनियस कैटलिसिस पढ़ना है ऑर्गेनोमेटालिक्स में। तो इस चैप्टर को आज हम लोग खत्म करने के बाद जब नेक्स्ट लेक्चर कर, करेंगे, होपफुली कल ही करेंगे, अब कंटिन्यू करूंगा मैं रेगुलर क्लासेस, तो जब आप हम लोग कल पढ़ेंगे तो हम लोग कैटलिसिस में ही जाएंगे। हम लोग क्या करेंगे, कैटलिसिस में ही जाएंगे। पहले कार्बीन्स को देखते हैं। तो कार्बीन्स का यूज होमोजीनियस कैटलिसिस में होने वाला है और ये क्या प्रोवाइड करती है, प्रोवाइड करती है high selectivity and high yields. इनमें सेलेक्टिविटी भी बहुत अच्छी है प्रोवाइड करती है हमें, लेकिन ऐसा होता क्यों है? तो पहले बात मैंने आपको बताया बहुत स्ट्रांग इनका बेसिक कैरेक्टर होता है एनहाइड्रोकार्बीन्स का, जिसकी वजह से ये क्या करती हैं, बढ़िया ट्रांस इफेक्ट दिखाती हैं और बहुत अच्छा ट्रांस इफेक्ट दिखाने की वजह से ये अपने ट्रांस वाले लिगेंड को बहुत इजीली डिसोसिएट करा देती हैं, जिसकी वजह से जिसकी वजह से ये हायर रिएक्टिविटी देती हैं, जिसकी वजह से हायर यील्ड्स मिलते हैं और अच्छे ट्रांस इफेक्ट की वजह से ये सेलेक्टिविटी भी बहुत बढ़िया देती हैं हमें एनहाइड्रोकार्बीन्स। तो हम इन्हें यूज कर सकते हैं in the place of phosphines की जगह इनको यूज किया जा सकता है। So they have some disadvantage. हम लोग अभी फॉस्फीन की बात करें कि फॉस्फीन बहुत अच्छा काम करती हैं, लेकिन फॉस्फीन के कुछ डिसएडवांटेजेस होते हैं, जैसे इनका ऑक्सीडाइज हो जाना और इनको कंट्रोल करना। ये बहुत रिएक्टिव होती हैं, फॉस्फीन लिगेंड्स जो होते हैं बहुत रिएक्टिव होते हैं और ये ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। मॉइस्चर में इनको यूज नहीं कर सकते, कहीं पर भी वाटर है या फिर कहीं पर भी ऑक्सीजन है तो ये तुरंत फॉस्फोरस क्या हो सकता है, ऑक्साइड हो सकता है। हालांकि PPS3 के केस में या फिर ऐसे बहुत डीएक्टिवेटेड फॉस्फीन्स जल्दी आपकी आ, क्या ऑक्सीडाइज नहीं होती है, लेकिन इन जनरल ये दो इनके डिसएडवांटेजेस होते हैं। पहला तो ये कॉस्टली होती है, इनको प्रोड्यूस करना कॉस्टली होता है, फॉस्फीन्स को प्रोड्यूस करना कॉस्टली होता है ट्राई सब्स्टिट्यूटेड फॉस्फीन को, और उसके बाद ये आ, इनकी टेंडेंसी बहुत ज्यादा होती है, बहुत जल्दी ऑक्सीडाइज आपकी हो जाती है ये। इसके बाद बात करें, सो सिंपल सी बात है, जहां पर एक कुछ किसी में कोई कमी आएगी तो, तो वहां पर तुरंत उनका सब्स्टिट्यूशन यूज किया जाएगा। और एनहाइड्रोकार्बीन्स का मैंने आपको फायदे भी बताए कि ये भाई स्टेबल होती हैं। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या होती है कि ये जो कार्बीन्स है ना भाई, ये कार्बीन आपकी स्टेबल कार्बीन होती हैं, बहुत स्टेबल कार्बीन्स होती हैं। इनका नेचर क्या होता है, ये बहुत स्टेबल होती हैं, रूम टेम्परेचर पर भी कार्बीन्स स्टेबल पाई जाती हैं। ये ये इतनी स्टेबल कार्बीन्स होती हैं, तो इसलिए बहुत स्टेबल होती हैं, मॉइस्चर और ऑक्सीजन एयर सेंसिटिव नहीं होती हैं, तो इस वजह से बहुत सारे फायदे होने की वजह से इनको क्या करते हैं, बहुत यूज किया जाता है। ठीक है, तो ये यार बहुत ये हो गए इनके पॉइंट्स कि इसलिए इनको यूज करते हैं। अब देखिए ये बहुत स्टेबल होती है, मैंने आपको बता दिया, इवन एट रूम टेम्परेचर और एयर में भी स्टेबल होती है। यहां पर मैंने आपके सामने कुछ दो कार्बीन्स लिखी हुई हैं, ठीक है ना। यहां पर आपके पास ये एन हेट्रोकार्बीन्स हैं, ये क्या है, एन हेट्रोकार्बीन्स हैं। इन दोनों में बस बेसिक डिफरेंस क्या है कि यहां पर क्लोरिनेशन कर दिया गया, जिसकी वजह से ये थोड़ी स्टेबल कार्बीन है। अगर इन दोनों को आपस में कंपेयर करने की बात करी जाए तो ये देखा और पाया गया कि दिस इज मोर स्टेबल. ये क्या थी आपकी, एक मोर स्टेबल कार्बीन थी, मोर स्टेबल कार्बीन थी। तो एन हेट्रोकार्बीन्स के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, मैं वो आपको डिस्कस करूंगा। वेरी गुड इवनिंग स्टार्ट कर दिया है Jaydeep, very good evening Shiv Patel, very good evening to all of you. Sir name reaction का क्विज कब होगा? आज रात में होगा, आज रात को आपका नेम रिएक्शन का क्विज होगा। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं। देखो सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि they are better electron donor than most basic phosphine ligands and displaces other ligands trans to them. बिल्कुल पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया कि ये बहुत स्ट्रॉन्ग बेसिक कैरेक्टर की होती है, जिसकी वजह से इनका ट्रांस इफेक्ट बहुत होता है और इनके सामने वाले लिगेंड को तुरंत ट्रांस इफेक्ट से आप डिसोसिएट करा सकते हो अगर कहीं पर आपको सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देखने को मिले तो। अगला पॉइंट क्या है कि ये क्या करती है, they have strong metal carbene bond. इनका जो मेटल कार्बीन बॉन्ड होता है, अगर ये मेटल के साथ कनेक्ट होंगी तो बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स बनाती है, which is good as carbene do not remove from the metal complexes. यहां पर क्या होता है कि आपका जो ये मेटल है और मेटल के साथ आपकी जो ये कार्बीन लगी है, एन हेटेरोकार्बीन्स आपकी ये लगी हुई है इस तरीके से, यहां पर आपका पी सी वाई थ्री भी यूज होता हुआ आपको दिखेगा, या पी सी वाई थ्री नहीं सी वाई, यहां पर सी वाई भी होता यूज होता हुआ दिखेगा। ये भी एक एन हेटेरोकार्बीन है। इस कार्बीन में बेसिकली इन कार्बीन्स में क्या होता है कि यहां पर ये जो मेटल के साथ कार्बीन कनेक्टेड होती है ना, तो ये स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स होते हैं as compare to the phosphine ligands, जिसकी वजह से फायदा क्या होता है कि जब इनको एज अ कैटलिस्ट हम लोग यूज करेंगे, इनका यूज क्या है अभी हम लोग को पढ़ना है, अभी हम लोग को ये पढ़ना है कि हम लोग कार्बीन पढ़ क्यों रहे हैं, तीन टाइप की कार्बीन्स पढ़ी है ना, तो कार्बीन का यूज क्या है, तो कार्बीन का यूज बेसिकली कार्बीन्स का नहीं मेटल कार्बीन्स का यूज होता है। क्या होता है, मेटल कार्बीन्स का यूज होता है, और मेटल कार्बीन्स का यूज किया जाता है एज अ कैटलिस्ट। अभी इनका कैटलिसिस में कहां यूज होता है वो आज हम लोग पढ़ेंगे। तो कैटलिसिस में बेसिकली क्या होता है, आपकी कैटलिस्ट वेस्ट नहीं होना चाहिए। अगर मान लो आपके पास मेटल से कार्बीन डिसोसिएट हो गई तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आपके पास वो कैटलिस्ट खत्म हो गया, कुल मिलाकर कैटलिस्ट आपको दोबारा यूज करना पड़ेगा। तो इसलिए कैटलिसिस को भी हम लोग समझेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो मेटल कार्बीन्स में ये बेसिक अच्छी बात होती है कि ये मतलब रीयूजेबल अच्छी होती है, हर साइकिल में आसानी से कार्बीन अलग नहीं हो जाती है, ये अच्छी बात होती है इनके बारे में। और एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इससे क्वेश्चन बन सकता है और बनेगा भी। क्या कहता है कि जो आपकी सैचुरेटेड एनहाइड्रोकार्बीन्स होती हैं ये लेस इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होती हैं, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग डोनेटिंग तो हैं, फॉस्फीन से तो सारी की सारी एनहाइड्रोकार्बीन्स स्ट्रॉन्ग होंगी ही होंगी, लेकिन अगर आपको एनहाइड्रोकार्बीन्स की डोनेटिंग पावर का कंपैरिजन करना हो तो ध्यान रखिएगा saturated N heterocarbenes are usually less electron donating than that of unsaturated one. इसको याद रखिएगा, बिल्कुल दिमाग में लगा के रखिएगा, अपने दिमाग में लगा के रखिएगा। अगला पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अगला पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट क्या, as per their high basicity they increases the reactivity of the catalyst by greater trans effect. तो वही बात हो गई कि हाई हाई बेसिसिटी की वजह से क्या करती हैं, अपने ट्रांस वाले लिगेंड को आसानी से डिसोसिएट करा देती हैं और वो जो कैटलिस्ट होता है वो एक्टिवेट हो जाता है और एक्टिवेट होकर वो तुरंत रिएक्शन करना शुरू कर देता है। तो ये कुछ चार पॉइंट्स हैं एनहाइड्रोकार्बीन्स के जो आपको बिल्कुल दिलो दिमाग में ध्यान रखने हैं। इनसे क्वेश्चन बनेगा तो कोई नहीं कर पाएगा, सिर्फ आप ही कर पाओगे, ठीक है ना। ये कुछ पॉइंट्स थे इनके, मैंने आपको बता दिए वन बाई वन। चलिए, तो बेसिकली एनहाइड्रोकार्बीन्स का यूज कहां पर होता है, एनहाइड्रोकार्बीन्स का यूज कहां पर होता है, इस पॉइंट पर मैं कुछ दो क्वेश्चंस लाया था और वो दो क्वेश्चन मैं लेट आया ऑफिस में तो इसलिए उनको टाइप नहीं करा पाया, लेकिन चलिए उन दो क्वेश्चंस को हम लोग कर लेते हैं, उन दो क्वेश्चंस को हम लोग कर लेते हैं। और वो दो क्वेश्चन कुछ इस तरीके के हैं आपके सामने। मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं, आप सब लोग उसका आंसर कमेंट करके बताइएगा, what will be the answer.
ठीक है ना। क्या कह रहा है आपसे क्वेश्चन, क्या कह रहा है, अरेंज द फॉलोइंग, क्या कह रहा है आपसे, arrange the following, arrange the following, arrange the following, arrange the following, arrange the following complexes, arrange the following complexes, arrange the following complexes. इसको मैं ऐसा करता हूं, बैकग्राउंड को ब्लैक कर देता हूं, हो सकता है थोड़ा साफ दिखे आपको। बाकी बैकग्राउंड तो अभी नहीं कर सकते हैं, लेकिन देखते हैं ये आपको सही लगता है क्या। क्या कह रहा है, arrange the following complexes, arrange the following complexes, the following, arrange the following complexes, in complexes को अरेंज करिए, complexes, arrange the following complexes in increasing, in increasing, increasing order of, increasing order of, increasing order of mu CO, ठीक है। और आपके सामने क्वेश्चन क्या दे रखा है, ए दे रखा है, देखो ए दे रखा है, ए क्या है, NiCO3, NiCO3, ठीक है ना, और यहां पर P टर्सरी ब्यूटाइल का होल थ्राइस। उसके बाद B क्या दे रखा है आपको, B देखिए क्या दे रखा है आपको, NiCO3, NiCO3 और यहां पर PCY3, PCY3। उसके बाद C ऑप्शन क्या दे रखा है, NiCO3, NiCO3 और यहां पर ICY, ठीक है ना। और डी ऑप्शन आपको क्या दे रखा है, डी ऑप्शन देखिए क्या दे रखा है आपको, NiCO3, NiCO3 और यहां पर आपका PPS3, ये आपके सामने दे रखा है। जहां पर जो आपका ICY है, ICY है, वो ICY क्या है आपका, ICY आपका एक N हेट्रोकार्बिन है जो मैंने अभी आपको बनाकर दिखाई थी, कुछ इस तरीके से, ऐसे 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 ऐसे, और यहाँ पर ये नाइट्रोजन, ये नाइट्रोजन और इसके साथ ये CY ग्रुप लगा है और इसके साथ ये CY ग्रुप लगा है, इस तरीके से। तो ये है आपकी क्या, N हेट्रोकार्बिन है, ICY आपके सामने लिखा हुआ है। और आपके ऑप्शंस मैं आपको दे दे रहा हूं, आपके ऑप्शंस मैं आपको दे दे रहा हूं। पहला ऑप्शन जो आपको दे रखा है वो क्या दे रखा है, D then A then B और देन सी। दूसरा ऑप्शन क्या दे रखा है आपको, दूसरा ऑप्शन दे रखा है D then B then A then C. ध्यान से कमेंट करिए भाई, सब लोग कमेंट करिए। यहां पर तीसरा ऑप्शन आपको क्या दे रखा है, तीसरा ऑप्शन देख लीजिए, C then D then B and then A. और उसके बाद चौथा ऑप्शन आपको क्या दे रखा है, चौथा ऑप्शन आपको दे रखा है C then A then B and then D. ये आपको चार ऑप्शंस दे रखे हैं। क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, आप ध्यान से देख लीजिए, arrange the following complexes in increasing order of mu CO NiCO3, और ये, ये, ये आपके सामने है। इसको आप पॉज कर लीजिए वीडियो को और पॉज करके इसका आंसर कमेंट करिए, तब तक मैं दूसरा क्वेश्चन भी टाइप कर देता हूं। आप सब लोग इस जगह वीडियो को पॉज कर लीजिए, ठीक है, तब तक मैं आपको आगे दूसरा क्वेश्चन लिख देता हूं। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, सेम आपको अरेंज करना है। अरेंज क्या करना है, म्यू सीओ का कुल मिला के आपको क्या करना है, म्यू सीओ का डिक्रीजिंग ऑर्डर सेट करना है। क्या करना है? Decreasing order, decreasing order, decreasing order आपको बताना है इस क्वेश्चन में। और आपके पास जो कॉम्प्लेक्सेस हैं वो ए कॉम्प्लेक्स है। ए कॉम्प्लेक्स क्या है? NiCO3, NiCO3 और यहाँ पर PMe3, PMe3, ठीक है ना। बी ऑप्शन क्या दे रखा है आपको? NiCO3, NiCO3 और यहाँ पर POMe3 का होल थ्राइस, POMe3 का होल थ्राइस। सी ऑप्शन आपको क्या दे रखा है भाई? NiCO3, NiCO3 और यहाँ पर IMES, IMES और यहाँ पर डी ऑप्शन आपको क्या दे रखा है? NiCO3, NiCO3 और उसके बाद क्या है आपका ये SIMES। तो चलिए ये देख लेते हैं पहले IMS क्या है। IMES एक N हेट्रोकार्बीन है जिसका स्ट्रक्चर मैं आपके सामने बना दे रहा हूं। इस तरीके से कुछ स्ट्रक्चर है इसका, ऐसे यहाँ पर ये नाइट्रोजन, ऐसे ये नाइट्रोजन, ऐसे ऐसे ऐसे, और यहाँ पर बेसिकली क्या है इस तरीके से, यहाँ पर इस तरीके से ऐसे ऐसे ऐसे। सब लोग भाई कमेंट करते हुए देखो, ऐसे खाली मत बैठे रहना, इस तरीके से ऐसे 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 ऐसे, यहाँ पर ऐसे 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 ऐसे। तो ये है आपकी N हेटेरोकार्बीन IMS। और अगर बात करें SIMS की, SIMES की, तो ये क्या है इसको देख लेते हैं। इसको बस ऐसे इसको पूरा कॉपी कर लीजिए और कॉपी करने के बाद इसमें बस एक चीज ऐड हो जाएगी, वो क्या है, इसमें यहाँ पर ये डबल बॉन्ड लगा हुआ है। ऑप्शन मैं आपके सामने लिख दे रहा हूं, ऑप्शंस कौन कौन से आपके ऑप्शंस हैं जिनको आपको आंसर करके बताना है। पहला आंसर है, पहला ऑप्शन है आपके सामने C, then D, then B, then A, ठीक है ना। इसके बाद सेकंड ऑप्शन है आपका, सेकंड ऑप्शन आपका क्या है, A then B then C and equal to D। उसके बाद आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन क्या है वो भी देख लीजिए। थर्ड ऑप्शन आपका B then A then D then C। और आपका जो फोर्थ ऑप्शन है वो फोर्थ ऑप्शन आपके सामने क्या लिखा हुआ है, ये बी देन ए और देन सी और देन डी। ये दो क्वेश्चंस है, आपको फटाफट कमेंट करके सब लोग बताओ what will be the answer, what will be the answer. तो आपका एक तरीके से रिवीजन भी हो जाएगा जो आपने इससे पहले फॉस्फीन लिगेंड्स पढ़े हुए हैं, और यहां पर जो कार्बीन्स के साथ जो उनका क्वेश्चन है वो किस तरीके से बन सकता है वो भी आपके सामने आपको समझ में आ जाएगा। तो अजय सैनी ने तीन आंसर किया है, जीत दे ने दो, समरनाथ दो, कृष्णा दो, बी बी आंसर सब लोग इस क्वेश्चन का कर रहे हैं। तो आपको सबसे पहले क्या पॉइंट क्लियर करना है, सबसे पहले आपको पॉइंट क्लियर करना है कि इंक्रीजिंग ऑर्डर आपको सेट करना है, तो डिक्रीजिंग ऑर्डर मत करना, सबसे पहली बात ये थी, ठीक है ना। उसके बाद क्या कह रहा है आपसे कि आपके पास चार लिगेंड्स हैं, ओ सॉरी, तो चार लिगेंड्स में आपको एक बात पता है कि अगर फॉस्फीन लिगेंड्स का कंपैरिजन करें आपस में, फॉस्फीन लिगेंड्स का, तो फॉस्फीन लिगेंड्स में आपको बताया सबसे स्ट्रॉन्ग डोनेटिंग कौन सी है, पी टर्सरी ब्यूटाइल का होल थ्राइस। तो ये सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग डोनेटिंग है, ठीक है ना। उसके बाद इससे कौन कम है स्ट्रॉन्ग डोनेटिंग फॉस्फीन लिगेंड, वो कौन सी है, पीसीवाई थ्री। और इससे कम कौन सी स्ट्रॉन्ग डोनेटिंग है, वो कौन सी है, पीपीएस थ्री, ठीक है ना। और आपको एक बात पता है कि आपकी जो ये एनहेट्रोकार्बीन्स होती हैं ये इन सब में से सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होगी, तो इससे भी ज्यादा कौन सी है, आई सी वाई थ्री, आई सी वाई थ्री, ठीक है ना, आई सी वाई, सॉरी आई सी वाई। तो ये ऑर्डर क्या है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग का, भाई ये ऑर्डर किस चीज का है, इलेक्ट्रॉन डोनेशन का। जो जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा उस केस में उसकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी उतनी कम हो जाएगी, और कम से ज्यादा की तरफ जाना है हमें, ऑर्डर कैसा सेट करना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर सेट करना है। इसका मतलब है इसकी सबसे कम होगी, सबसे पहले ये आएगा। तो ये कहां पर है आपका, ये कहां पर है आपका, ये है आपका, अ, सी ऑप्शन। तो सी सबसे कम, सी के बाद कौन सा आएगा, सी के बाद सी सबसे स्टार्टिंग में, फिर सी, सी के बाद कौन सा आएगा। देखो तुम लोगों ने लगाया है बी आंसर, तुम लोगों ने लगाया बी आंसर। ये कौन सा है, ये है डिक्रीजिंग ऑर्डर। ये कौन सा है, डिक्रीजिंग ऑर्डर। वैसे लिखा तो सेम ही है, वैसे इनमें ज्यादा कंफ्यूजन मत कर सकते हो आप, आपका ये भी आंसर सही है और ये भी आंसर सही है, बस ऑर्डर में अंतर है। मैंने यहां पर सबसे पहले इसको लिख दिया, उसके बाद उससे कम, उसके बाद उससे कम, तो ये एक तरीके से पहले ज्यादा वाला है फिर कम वाला है, तो ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है। और ये क्या है, इंक्रीजिंग ऑर्डर है। और मैंने पूछा कौन सा था, इंक्रीजिंग ऑर्डर। बाकी कह सकते हैं कि दोनों सेम हो सकते हैं, लेकिन ये कौन सा है, इंक्रीजिंग ऑर्डर है। यहां पर सी सबसे कम और उसके बाद टर्सरी ब्यूटाइल वाला आएगा, क्योंकि ये सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, तो इससे सबसे कम स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी इन तीनों में से इसकी होगी, तो इसका मतलब है ए आएगा। तो सी के बाद ए आया, ए के बाद सी वाई थ्री बी आएगा, उसके बाद P P S three D last में आएगा। तो सी ए बी डी आपका क्या है, करेक्ट आंसर है। सी ए बी डी क्या है आपका, करेक्ट आंसर है। तो जिन लोगों ने भी दो आंसर किया था उन लोगों को उनका आंसर सही है, ठीक है ना। फर्स्ट का बी सोनी देवी ने कहा और सेकंड का फोर। गुड इवनिंग ज्योति। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इस वाले क्वेश्चन में फिर से वही बात, अब इसमें क्या करना है आपको, एक बात तो पता है कि PME3 जो लिगेंड है, जो आपका PME3 ligand है, ये क्या है, ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है, ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है एज कंपेयर टू POME3। तो अगर इन दोनों की बात करें तो इन दोनों में, इन दोनों में जो ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है वो PME3 है, तो इस केस में इसका मतलब है इसकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी कम होगी और इसकी ज्यादा होगी, इसकी उससे ज्यादा होगी। लेकिन अगर हम इन दोनों की बात करें तो ये दोनों क्या है, एन हेट्रोकार्बीन्स है, तो इसका मतलब है यहां पर तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है। तो पहले इन दोनों की बात कर लेते हैं कि ये दोनों क्या है, स्ट्रॉन्ग डोनेटिंग इन नेचर है, जिसकी वजह से ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे तो इनकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी सबसे कम होगी, इन दोनों से भी कम होगी। लेकिन इन दोनों में आपस में कंपेयर करें तो मैंने आपको एक पॉइंट दिखाया, लिखाया था कि unsaturated heterocarbenes are better electron donor, it means it will be better electron donor. ये अनसैचुरेटेड एन हेट्रोकार्बीन है तो it will be better electron donor as compare to this one. तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग कुल मिलाकर SIMS हुआ, और SIMES हुआ सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन, तो सबसे कम स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी किसकी होगी, इस वाले की। तो SIMS वाले की स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी सबसे कम होगी, डी वाले की सबसे कम होगी और आपको ऑर्डर कौन सेट करना है, डिक्रीजिंग ऑर्डर। इसका मतलब है डी सबसे लास्ट में आना चाहिए। डी कहां आना चाहिए, सबसे लास्ट में आना चाहिए। देखो किसमें डी लास्ट में आ रहा है, इसमें आ रहा है और इसमें आ रहा है, और इसमें सी और डी को इक्वल बना दिया। सी और डी इक्वल तो हो ही नहीं सकते, सी और डी इक्वल नहीं हो सकते क्योंकि उनकी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग नेचर में अंतर है। तो कुल मिला के आपका फोर्थ आंसर आ गया। बाकी सारे वही पॉइंट्स जो मैंने अभी आपको समझाए, ठीक है। तो fourth will be the correct answer, fourth will be the correct answer, ठीक है भाई। ये बात क्लियरली सबको समझ में आ गई या नहीं आ गई? ये बात सबको क्लियरली समझ में आ गई हो तो बता दो और हम लोग आगे की ओर बढ़ चलते हैं। हम लोग क्या करते हैं, आगे की ओर बढ़ चलते हैं, ठीक है। आगे की ओर चलिए बढ़ते हैं और मैं बैकग्राउंड को व्हाइट ही कर लेता हूं। चलो अभी डार्क में ही, बाकी आप कमेंट करके बता सकते हो कि व्हाइट डार्क में कौन सा बैकग्राउंड ठीक लग रहा है, ठीक है ना। तो चलो जितना एक्स्ट्रा टेक्स्ट लिखना है वो मैं आपको ब्लैक में ही लिख लिख के बता दे रहा हूं। गुड इवनिंग, फोर्थ आंसर बिल्कुल सही किया आंसर। हाँ, अब चलो आगे बढ़ते हैं। अब आगे की नेक्स्ट पॉइंट देखो, नेक्स्ट पॉइंट देखो और समझो। अब आपका है कि भैया आप ओलिफिन पढ़ी क्यों, ओलेफिन, वो सॉरी ओलिफिन्स कह रहा हूं, हम लोगों ने कार्बीन्स को पढ़ा क्यों, आखिरकार क्यों कार्बीन्स हम लोगों को इंटरमीडिएट सीए इंटरमीडिएट पढ़ना पड़ा इन ऑर्गेनोमेटालिक्स। तो देखिए आप क्या करते हैं, यहां पर हमारे पास जो मेटल ओलिफिन्स होती हैं, जो आपकी मेटल ओलेफिन्स होती हैं, इन मेटल ओलेफिन्स का बहुत स्ट्रॉन्ग यूज होता है, metal carbene, sorry metal carbenes जो होती हैं आपकी मेटल, जो आपकी मेटल कार्बीन्स होती हैं, इनका बहुत स्ट्रॉन्ग यूज होता है इन Olefin Metathesis रिएक्शन। किसमें? Olefin Metathesis रिएक्शन में। Olefin Metathesis रिएक्शन क्या होती है, अब जरा ये समझ लेते हैं कि Olefin Metathesis रिएक्शन क्या होती है। तो कोई ऐसी रिएक्शन, कोई ऐसी रिएक्शन जिसमें क्या हो कि आपके पास एक तरीके से आपके पास देखो ऐसी ये रिएक्शंस होती हैं, R double bond double bond R double bond R dash R dash. तो ऐसे क्या कर सकते हैं कि हम ओलिफिन्स को यूज करते हैं। ओलिफिन्स में एल्कीन भी हो सकती हैं, अल्काइन भी हो सकती हैं। ओलिफिन्स क्या होती हैं, किसी स्पेशल कैटलिस्ट की प्रेजेंस में, किसी स्पेशल कैटलिस्ट की प्रेजेंस में वो क्या करती हैं, रीअरेंज हो जाती हैं, एक तरीके से रीअरेंज होती है। यहां पे carbon carbon double bond break होता है और ब्रेक होकर बड़े different different kind of products बना सकते हैं। जैसे पहला बन सकता है कि इस तरीके से आर डबल बॉन्ड, यहां पर इस तरीके से आर आर, ठीक है ना। दूसरा क्या हो सकता है, दूसरा यहां पर हो सकता है आर डैश, इस तरीके से ऐसे आर डैश और यहां पर double bond double bond R dash R dash. और एक और चीज हो सकती है, क्या हो सकती है कि आर और वो तीसरी चीज तो बेसिकली यहां पे अवेलेबल ही है। तो इस तरीके से ये क्या कर सकती हैं, डब, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन का ब्रेक होकर ये आपस में रीअरेंज हो जाते हैं और रीअरेंज होकर different different kind of product देते हैं। और ये जो कैटलिस्ट होता है, ये जो कैटलिस्ट पाया गया जो ऐसा काम कर सके, वो कैटलिस्ट कौन से थे, वो कैटलिस्ट थे आपके, आ, वो कैटलिस्ट थे आपके मेटल कार्बीन्स। क्या थी? मेटल कार्बीन्स। वो कैटलिस्ट क्या थे आपके? मेटल कार्बीन्स। तो in the presence of metal carbenes, in the presence of metal carbenes आप इस टाइप की रिएक्शंस करा सकते हैं जिनको क्या कहा जाता है, Olefin Metathesis रिएक्शन कहा जाता है। और इनका इंडस्ट्री में बहुत यूज है। किस चीज का, किसमें, इंडस्ट्री में इनका बहुत यूज है। तो इसलिए अगर इंडस्ट्रियल लेवल पर अगर आप कहीं केमिस्ट्री को पढ़ेंगे, उसे देखेंगे, तो वहां पर आपको ये चीजें देखने को और पढ़ने को और समझने को मिलेंगी।
तो हम लोगों ने मेटल कार्बीन्स पढ़े क्यों थे? क्योंकि हम मेटल कार्बीन्स देख सके, और मेटल कार्बीन्स का यूज किसमें होता है? Olefin Metathesis में एज अ कैटलिस्ट। तो चलिए समझते हैं पहले कि आखिरकार क्या है ये Olefin Metathesis रिएक्शन। ठीक है, तो सबसे पहली बात तो क्या, Olefin Metathesis रिएक्शन क्या होती है? Olefin Metathesis आपको साफ दिख रहा है ना यहाँ पर? Sir I actually sir I passed MSc in 2010 year, can I get? बिल्कुल आप पढ़ सकते हैं मीनाक्षी, आपको बस थोड़ा सा फोकस रहने की जरूरत है, ध्यान से पढ़ने की जरूरत है, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है ना। साल भर अगर आप अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपका जेआरएफ क्लियर हो जाएगा। तो पहली बात क्या कि Olefin Metathesis is a reaction in which all carbon carbon double bonds of an olefin, generally वो कौन सी होती हैं, एल्कीन्स होती हैं, are, are cut and then they are rearrange in the presence of catalyst. और वो कैटलिस्ट क्या होता है आपका, वो कैटलिस्ट आपका मेटल कार्बीन होती है। और इसका एग्जांपल के तौर पर ये रिएक्शन आप यहां पर लिख सकते हैं क्या कि अगर आप ट्वाइस ऑफ आर इस तरीके से आर और यहां पर डबल बॉन्ड इस तरीके से आर डैश और आर डैश और यहां पर आपकी मेटल कार्बीन अगर आपने यूज करी तो यहां पर क्या होगा, आर इस तरीके से आर और यहां पर डबल बॉन्ड इस तरीके से आर आर। और बेसिकली अब क्या कैसे होता है, कौन कौन सी सेलेक्टिविटी है, कैसे प्रोडक्ट्स बन सकते हैं, यही चीजें हम लोग को थोड़ा आगे इस चैप्टर में समझनी है। और इसका डायरेक्ट क्वेश्चंस आपके सामने CSIR-NET में आपके सामने आते हैं, गेट में भी आते हैं, ठीक है। तो देखिए ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। पहली बात कि क्या स्टार्टिंग में इन रिएक्शंस को जब 1967 से पहले इनको रिएक्शंस को जब देखा गया, खोजा गया, तो इन्हें डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन कहा जाता था। तो स्टार्टिंग में क्या बोलते थे हम लोग ने सोचा कि ये रिएक्शन डिस्प्रोपोर्शनेशन डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन है, जो भी जिसको सही तरीके से क्लियर किया जाए। क्लियर नहीं है क्या मंजीत जाट जी? आ, आप कम गलतियां लेके ही आते हो, ये नहीं है वो नहीं है, चलो कर देते हैं भाई थोड़ा सा और डार्क, लो और डार्क कर दिया थोड़ा सा, ठीक है। तो पहले इनको डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन देखा गया, समझा गया, लेकिन बाद में जब 1967 में, जरा देखना ध्यान से कि कौन काम कर रहा था, किसने खोज करी। 1967 में क्या हुआ, a group of scientist working in USA, America में कर रहे थे, और वो कम, किस कंपनी के लिए काम कर रहे थे साइंटिस्ट, तो टायर और रबर कंपनी थी। वो क्या थी, एक टायर और रबर कंपनी। तो इस तरीके से इंडस्ट्री में यूज होती है Olefin Metathesis रिएक्शन बहुत बड़े लेवल पर, ठीक है ना। और इन लोगों ने ये फिगर आउट किया कि कुल मिलाकर carbon carbon double bond break होता है और एक कार्बन अपने साथ जुड़े हुए सारे ग्रुप्स को ले जाकर या तो खुद से रीअरेंज हो जाता है या तो किसी और से रीअरेंज हो सकता है। So one carbon of a double bond of one olefin along with all the groups attached to it exchanges place with one of the other double bond of the other olefin along with all the groups attached to it and they are named as olefin metathesis reaction. तो उन लोगों ने क्या किया भाई, ओलेफिन को Olefin Metathesis रिएक्शन इसको बोला। अब कुल मिलाकर हम लोग को ये बात उस टाइम पे क्लियरली कहा गया कि क्या देखिए, it is a very powerful reaction for making new carbon carbon double bonds और एट नियर रूम टेम्परेचर। तो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड्स को ब्रेक करना, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड्स को फिर से नए फॉर्म करना और रूम टेम्परेचर पर करना, ये प्रोसेस, ये कुल मिलाकर इसकी मेन, इसका इफेक्टिव पॉइंट था किस किस चीज का, आपका कार्बीन Olefin Metathesis रिएक्शंस का, ठीक है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रूम टेम्परेचर पर रिएक्शन कराना बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। और even in aqueous media, aqueous media के होते होते आपके वैरायटी ऑफ फंक्शनल ग्रुप्स के साथ, मतलब चाहे कोई भी फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट हो, चाहे एक्वस मीडिया प्रेजेंट हो, किसी भी कंडीशन पे हम लोग कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड्स को फॉर्मेशन कर सकते हैं। इस वजह से इनको इंडस्ट्री में यूज करना शुरू कर दिया गया, क्योंकि इंडस्ट्री में आपकी रूम टेम्परेचर पर रिएक्शन हो रही तो वो इंडस्ट्री बहुत आसानी से काम करेगी, एयर हो सकता है, मॉइस्चर हो सकती है, तो इसलिए एयर मॉइस्चर स्टेबल रिएक्शन ही इंडस्ट्री तक पहुंचती है। हम लोग लैब में बहुत सारी रिएक्शंस करा सकते हैं, लेकिन उनको इंडस्ट्री तक पहुंचाने में बहुत सारी चीजें हमें देखनी होती हैं। एयर सस्टेनेबल, एयर सस्टेनेबल आपकी रिएक्शन होनी चाहिए, मॉइस्चर सस्टेनेबल आपकी रिएक्शन होनी चाहिए, तब जाके वो इंडस्ट्री में अप्लाई की जाती है या फिर इंडस्ट्री में अप्लाई होती है। तो चलिए इसके बाद देखिए कुछ important type of metathesis reaction है। ये क्या है आपकी टाइप्स ऑफ, कितनी types of olefin metathesis reactions आपको पढ़नी है या फिर आपको देखने को मिलेंगी, कौन सी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टाइप है। तो सबसे पहली तो है आपकी क्या कि सीधा कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, दो असाइक्लिक ग्रुप्स, दो असाइक्लिक एल्कीन्स आपस में आकर डबल बॉन्ड बना ले, मतलब एक एल्कीन अलग थी, एक दूसरी एल्कीन अलग थी, और वो कुल मिलाकर आपस में आकर जुड़ गई, दो अलग अलग एल्कीन के कार्बन आपस में आकर जुड़ गए, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं क्रॉस मेटाथेसिस रिएक्शन। क्या बोलते हैं उसको, क्रॉस मेटाथेसिस रिएक्शन उसको बोला जाता है। इसके बाद बात करें दूसरा क्या हो सकता है कि रिंग क्लोजिंग मेटाथेसिस रिएक्शन की क्लोजर, लार्ज जो रिंग्स होती हैं उनका क्लोजिंग हो जाएगा, उनमें दो डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड लगे होंगे, तो वहां पर क्या हो जाती है, रिंग क्लोजिंग मेटाथेसिस रिएक्शन हो सकती है। तो पहली तो क्या होगा, क्रॉस मेटाथेसिस देखने को मिलेगी आपको कि दो अलग अलग एल्कीन के कार्बन कार्बन आपस में जुड़ेंगे। उसके बाद आपको देखने की रिंग क्लोजिंग आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद आपको रिंग ओपनिंग भी देखने को मिल सकती है। रिंग ओपनिंग कब हो रही होगी, जब आपके पास रिंग स्ट्रेन अवेलेबल होगा, जब आपके पास क्या होगा, रिंग स्ट्रेन अवेलेबल होगा। उसके बाद पॉलीमराइजेशन भी हो सकता है, इन रिएक्शन से पॉलीमराइजेशन भी किया जा सकता है, पॉलीमराइजेशन ही कुल मिलाकर आपका इंडस्ट्री में यूज होता है। और उसके बाद एल्कीन और एल्काइन भी आपस में आपको मेटाथेसिस करते हुए दिखेंगी। तो ये पांच टाइप की मेटाथेसिस रिएक्शंस आपको देखने को मिल सकती हैं और आपके एग्जाम में भी वही आती हैं, ठीक है ना। इसके बाद आपको यहां पर दो टाइप के कैटलिस्ट आपको देखने को मिलेंगे। आपको एक पर देखने को मिलेगा श्रॉक कैटलिस्ट, तो ये बेसिकली श्रॉक साइंटिस्ट के बारे में है, और दूसरा आपको देखने को मिलेगा ग्रब्स कैटलिस्ट। दूसरा क्या देखने को मिलेगा आपको, ग्रब्स कैटलिस्ट। तो ग्रब्स कार्बीन कैटलिस्ट और श्रॉक कार्बीन कैटलिस्ट, ये दो कैटलिस्ट आपको देखने को मिलेंगे। श्रॉक कैटलिस्ट जो था वो स्टार्टिंग में जब आया था तो वो टंगस्टन मेटल के साथ आया, मतलब एक ऐसा कार्बीन आपका मेटल कार्बीन जिसमें मेटल आपका टंगस्टन था, ठीक है ना, और आपका इमाइडो कार्बीन प्रेजेंट थी। क्या थी, इमाइडो कार्बीन प्रेजेंट थी।
इसके बाद कुल मिला के जो लेटेस्ट फॉर्म होता ऑफ श्रॉक कार्बीन है, श्रॉक कार्बीन का मतलब क्या हो गया, एमओ मेटल प्रेजेंट होगा। कुल मिलाकर क्या होगा, एमओ मेटल प्रेजेंट होगा। और ये बहुत हाईली रिएक्टिव होते हैं। ये क्या होते हैं, बहुत हाईली रिएक्टिव होते हैं। श्रॉक कार्बीन्स क्या होती हैं, बहुत हाईली रिएक्टिव कार्बीन्स होती हैं due to presence of molybdenum metal. इसके बाद श्रॉक कार्बीन जब आई तो श्रॉक कार्बीन आई थी अराउंड 1990s के पास, ठीक है ना, 1990s के पास श्रॉक कार्बीन लाई गई। और इसके बाद 1992 के पास भी, 1992 के पास ही ग्रब्स जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या किया, मॉलिब्डेनम मेटल को चेंज कर दिया रुथेनियम मेटल के साथ, रुथेनियम कार्बीन लेके आए। तो ये क्या थी, ये लेस रिएक्टिव हो गई। ये क्या हो गई, लेस रिएक्टिव हो गई, इनकी रिएक्टिविटी थोड़ी सी कम थी। लेस रिएक्टिव होने की वजह से क्या हो गई, ये कैटलिस्ट बहुत सेलेक्टिव हो गए, बहुत मोर सेलेक्टिव हो गए। श्रॉक कैटलिस्ट बहुत हायर सेलेक्टिविटी के साथ आए, sorry higher reactivity, higher reactivity और मॉलिब्डेनम का मतलब हो गया श्रॉक कैटलिस्ट, और आपका ग्रब्स कैटलिस्ट का मतलब हो गया कि इनकी रिएक्टिविटी थोड़ी सी लो होती है, लेकिन ये बहुत हाईली सेलेक्टिव होते हैं, सिर्फ और सिर्फ डबल बॉन्ड पर अटैक करेंगे, दूसरे फंक्शनल ग्रुप से इनका कोई भी मतलब नहीं होता है, जबकि श्रॉक कैटलिस्ट दूसरे ग्रुप से भी रिएक्ट कर लेता था। इंडस्ट्रियल लेवल पर आपको श्रॉक कैटलिस्ट, अब देखिए श्रॉक कैटलिस्ट यूज करना है या फिर ग्रब्स कैटलिस्ट यूज करना है, या फिर आपको मॉलिब्डेनम मेटल यूज करना है या फिर रुथेनियम मेटल यूज करना है, तो इसके लिए एक स्टेटमेंट भी बहुत फेमस था। अब वो स्टेटमेंट यहां पर है कि नहीं है देखता हूं मैं, वैसे मैंने कोशिश तो करी थी, देखिए यहां पर ये आ गया, ये पहले मैंने लिख रखा था तो, तो नहीं आ रहा था, देख लेते हैं भाई यहां पर आ जाए तो अच्छी बात है। यहां पर देखिए ये भी कुछ रॉबर्ट एच ग्रब्स नाम था और ये रिचर्ड आर श्रॉक नाम के आपके जो साइंटिस्ट थे। इसके बाद देखिए ये जो पॉइंट आया था उस टाइम पे कहा गया when we need high reactivity, अगर कभी हमें हाई रिएक्टिविटी चाहिए होती है we go with the molybdenum. Molybdenum के साथ जाया जाता है कि साइड प्रोडक्ट से मतलब नहीं, जो भी हो रहा है हमें पॉलीमराइजेशन करना है और फटाफट करा दो रिएक्शन, और कुल मिलाकर वहां पर हमें पास ना साइड चेन है ना कुछ है, तो वहां पर हम लोग क्या करते हैं हाई रिएक्टिविटी के लिए कुल मिलाकर आप कह सकते हैं एक तरीके से इंडस्ट्रियल लेवल पर जहां पर स्पेसिफिक रिएक्शंस नहीं करानी होती, हमें बड़े लेवल पर रिएक्शन करानी होती है, तो वहां पर हम लोग मॉलिब्डेनम के साथ जाते हैं। And when we need, when we can run reactions under mild condition, अगर हमें माइल्ड कंडीशन पर रिएक्शन करानी है then we will use the ruthenium. और इसके बारे में क्या कहा गया इन दोनों मेटल्स के बारे में, they are two wings of the same angel. एक एंजल की दो सेम, एक एंजल के दो विंग्स हैं ये, रुथेनियम और आपका मॉलिब्डेनम। एक हाई रिएक्टिव एक दूसरा, तो मतलब जरूरत दोनों की है। किसी को लैब में, लैब में जरूरत पड़ती है तो हम लोग सेलेक्टिविटी की बात करते हैं तो ग्रब्स कैटलिस्ट यूज करते हैं, और इंडस्ट्री लेवल पर या फिर हाई रिएक्टिविटी की चाहिए होती है तो वहां पर हम लोग श्रॉक कैटलिस्ट का यूज करते हैं। तो ये बेसिकली, चलिए अब इसको समझ लेते हैं कि आखिरकार ये रिएक्शंस होती कैसे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए सिंथेसिस ऑफ ग्रब्स कैटलिस्ट की बात करी जाए कि ग्रब्स कैटलिस्ट को कैसे बनाया जाता है, तो देखिए बड़ी ही सिंपल रिएक्शंस होती हैं आप सभी के सामने।
RuCl2 PPS3 का होल थ्राइस, इसकी रिएक्शन आपने एक रिंग स्ट्रेन वाले PH PH ग्रुप और ये डबल बॉन्ड लगा हुआ है, इससे करा दी। तो इससे क्या हुआ, बेसिकली यहां पर मेटल कार्बीन बॉन्ड प्रेजेंट होकर आता है और कुल मिलाकर यहां पर आपके पास ये क्या होती है, एक मेटल कार्बीन बनकर आ जाती है। रूथेनियम मेटल है, रूथेनियम मेटल मतलब कौन सा, ग्रब्स कैटलिस्ट, और आपका मॉलिब्डेनम का मतलब हो गया श्रॉक कैटलिस्ट। इतना ध्यान रखना। हो सकता है आपके एग्जाम में इनसे जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इनसे क्वेश्चन पूछा था कि आपको कॉम्प्लेक्स बना के दे देगा, पूछ लेगा कि कौन सा कौन सा कॉम्प्लेक्स है। तो एमओ का मतलब आपका श्रॉक कैटलिस्ट बहुत रिएक्टिव, और आपका रुथेनियम का मतलब क्या हो गया, आपका ग्रब्स कैटलिस्ट बहुत कम रिएक्टिव। तो ये आपका कुल मिलाकर एक मेटल कार्बीन बनी। अब इसमें हम लोग क्या करते हैं, देखिए PPS3 की जगह हम लोग क्या करते हैं, PCY3 से उसको सब्स्टिट्यूट करा देते हैं। तो यहां पर ये सब्स्टिट्यूशन आसानी से हो जाएगा। ये PCY3 better electron donor है, इनको सब्स्टिट्यूट कर देगा, ज्यादा बेसिक है, ज्यादा बेसिक नेचर में है तो आसानी से इनको सब्स्टिट्यूट कर देगा। और ये जो बना इसको कहा गया था ग्रब्स कैटलिस्ट। इसका नाम क्या है, ग्रब्स कैटलिस्ट नाम है ना, कोई जनरेशन जनरेशन कुछ नहीं, ग्रब्स कैटलिस्ट नाम था इसका। क्या नाम था, ग्रब्स कैटलिस्ट। ये ठीक है ना, काम वही है, काम कैसे करता है वो अभी हम लोग समझेंगे, मैकेनिज्म मैं अभी आपको समझाता हूं। इसके बाद क्या देखो, अब मान लो इस सेम यही आपने इनिशियल रिएक्टेंट लिया और इसकी रिएक्शन आपने इस तरीके से carbon double bond N two, basically C double bond N double bond N, तो इस तरीके से आपने एक तरीके से सी इसकी रिएक्शन कराई। यहां पर ये इसके साथ क्या लगा हुआ है, इस तरह के यहाँ पीएच लगा हुआ है और यहां पर इस तरीके से एच लगा हुआ है। तो इसकी रिएक्शन आपने क्या करी, इसी कॉम्प्लेक्स से कराते हैं तो हम लोगों के पास फिर से directly metal carbene metal carbene complex बनकर आता है। ये आपका मेटल कार्बीन कॉम्प्लेक्स बनकर आता है और इसकी रिएक्शन अगर आपने PCY3 से करा दी तो फिर से ये PPS3 PPS3 को क्या कर देगा, चेंज कर देगा और आपके पास ये कैटलिस्ट बनकर आता है। और इस कैटलिस्ट को क्या कहा जाता है, ये कैटलिस्ट इस कैटलिस्ट से अच्छा कैटलिस्ट है। इस कैटलिस्ट को बोला जाता है क्या आपका Grubbs first generation catalyst, Grubbs first generation catalyst, first generation catalyst, इसका नाम सुना होगा आपने, generation catalyst, Grubbs first generation catalyst इसका नाम था, ठीक है। इसके बाद अगर इसको आप क्या करो, यहां पर आप ध्यान से देखो जो आपने कार्बीन्स पढ़ी है, अगर यहां पर आप एक PCY3 को, एक PCY3 को, एक PCY3 को अगर आप क्या करो, एक PCY3 को N हेटेरोकार्बीन वाले रिएक्टेंट से रिएक्ट करा दो तो यहां पर देखो ये N हेटेरोकार्बीन जुड़कर आ गई। और ये N हेटेरोकार्बीन क्या है, बहुत स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है एज कंपेयर टू PCY3। इस वजह से इसने इस PCY3 को क्या कर दिया, सब्स्टिट्यूट कर दिया। तो with the use of NHC, NHC के यूज हो जाने से क्या होता है कि इसका जो ट्रांस इफेक्ट है, इसका जो बेसिक नेचर है वो इन PCY3 से भी अच्छा है।
तो इसलिए ये वाली N Hetero Carbenes के साथ लगा हुआ जो आपका ग्रब्स कैटलिस्ट है, ये और भी अच्छा ग्रब्स कैटलिस्ट है, इसकी रिएक्टिविटी और भी अच्छी होगी, ये मोर सेलेक्टिव होगा। और ये मोर सेलेक्टिव क्यों होगा? क्योंकि अपने ट्रांस वाले PCY3 group को तुरंत निकाल देगा। और ये यहाँ देखो, ये रिएक्शन करेगा, ये रिएक्शन करेगा, इनकी जो मैकेनिज्म होती है, मैकेनिज्म अभी आप देखोगे तो मैकेनिज्म में क्या होता है, ये दोनों जब आपस में रिएक्ट करते हैं तो सबसे पहले इस PCY3 ligand को रिमूव करते हैं। तो इसका रिमूव करना यहां पर इजी नहीं था, लेकिन यहां पर इजी है, इसलिए इसकी रिएक्टिविटी और भी ज्यादा होती है। और ये बेटर मेटल मेटल कार्बीन होने की वजह से इसका नाम रखा गया, इसका नाम रखा गया कि ग्रब्स का सेकेंड जनरेशन, मतलब अच्छा Grubbs second generation, second generation, Grubbs second generation, Grubbs second generation catalyst, ठीक है ना, कैटलिस्ट। तो ये ग्रब्स का सेकंड जनरेशन कैटलिस्ट है, ये फर्स्ट जनरेशन कैटलिस्ट है, और ये नॉर्मल ग्रब्स कैटलिस्ट इसको बोला था। कोई जनरेशन यहां पर, जनरेशन जनरेशन वाली यहां पर बात ही नहीं है। तो ये थे आपके आप कैसे बनाते हो ग्रब्स कैटलिस्ट को। इसके बाद श्रॉक कैटलिस्ट को बनाना और भी टेढ़ा काम है, उसको ना देखना है ना समझना है, बस आपको पता होना चाहिए कि श्रॉक कार्बीन कौन सी होती है, उनसे रिएक्शंस जो आती है वो हम लोग देख लेंगे। तो मैकेनिज्म की बात करें तो बेसिक जो इसकी मैकेनिज्म होती है वो इस तरीके से बेसिक मैकेनिज्म होती है, two plus two cycloaddition reactions कराता है। ये क्या करता है, two plus two cycloaddition type of reaction होती है। लेकिन अगर हम लोग याद करें तो two plus two cycloaddition reaction आपकी लाइट की प्रेजेंस में होती थी, हीट की प्रेजेंस में ये रिएक्शन अलाउड नहीं होती थी। लेकिन in this case, in this case क्या होता है कि आपके पास मेटल के साथ डबल बॉन्ड कार्बन जुड़ा हुआ है, यहां पर आर आर डैश जुड़ा हुआ है। तो बेसिकली क्या होता है कि मेटल के पास जो ऑर्बिटल्स होते हैं, मेटल के पास जो डी ऑर्बिटल्स होते हैं, इन डी ऑर्बिटल्स के होने की वजह से यहां पर ये two plus two cycloaddition reactions की जो सिमेट्री फॉरबिडन हो जाती थी ना, वो सिमेट्री फॉरबिडन हो जाती थी हीट की प्रेजेंस में। लेकिन यहां पर वो चीज ओवरकम कर दी जाती है डी ऑर्बिटल्स की वजह से, जिसकी वजह से ये two plus two cycloaddition reactions metal carbene के साथ हो जाती हैं और कुल मिलाकर ये आपकी फोर मेंबर फोर मेंबर रिंग बनती है और उसके बाद ये आपस में रीअरेंज होकर कुछ इस तरीके से आपके प्रोडक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। तो ओवरऑल हम लोग को लगता क्या है कि ये वाला पूरा आर ग्रुप, ये वाला पूरा आर ग्रुप आपस में रिएक्ट कर रहा है किसी दूसरे के साथ या फिर अपने साथ ही। अब ये रिएक्शन ओवरऑल कैसे होती है, देखो इन जनरल आप देखोगे तो रिएक्शन आपको कैसे देखने को मिलेगी। देखो ये आपने क्या किया, एक अल्कीन ली और ये आपने क्या लिया, एक कैटलिस्ट लिया। तो देखो सबसे पहले क्या कर सकते हैं, सबसे पहले ये आपस में जुड़ेंगे और ये एक रिंग बना लेंगे। अब रिंग बनाकर देखो क्या क्या हो सकता है इस केस में, क्या क्या हो सकता है। यहां पर आपके पास मैंने यहां पर एक ये वाई लगा दिया, कुल मिलाकर जैसे यहां पर आर है तो यहां पर दूसरा कोई ग्रुप हो सकता है, मैंने यहां पर वाई लगा दिया, कुछ भी हो सकता है। तो पहले सबसे पहले केस में क्या हो सकता है कि बेसिकली ये बॉन्ड यहां चला जाए और सॉरी ये वाला इस तरीके से आपका सी एच वाई निकालना है ना आपको, ये बॉन्ड यहां चला जाए, ये बॉन्ड यहां चला जाए। तो एक तो आपका प्रोडक्ट क्या बन सकता है कि R C H C H Y, कि मतलब इसका एक फ्रेगमेंट और इसका एक फ्रेगमेंट आपस में जुड़ गया, कुल मिला के कार्बन अपने ग्रुप्स के साथ घूमेगा इधर उधर। तो एक तो ये प्रोडक्ट बन सकता है। इसके बाद क्या हुआ, आपके पास ये कॉम्प्लेक्स बचा। अब इसके बाद देखो क्या है, दूसरा जो आपने एल्कीन यूज करी है, दो एल्कीन्स डिफरेंट डिफरेंट यूज कर रहे हो ना, यहाँ पर देखो एक एल्कीन ये है और एक एल्कीन ये है, इन दो एल्कीन्स को जोड़ा जा रहा है और इस कैटलिस्ट को डाला जा रहा है साथ में, तो कितने कितने टाइप के प्रोडक्ट बन सकते हैं। अब ये वाली इसके साथ रिएक्ट करेगी, यहां पर इसको निकाल सकती है साइड प्रोडक्ट में, जो बचेगा वो फिर से आपके रिएक्टेंट के साथ रिएक्ट करेगा और इस तरीके से प्रोडक्ट बना, तो इस तरीके से ये रिंग बना बनाकर फर्दर रिएक्शन कर सकते हैं। ओवरऑल रिएक्शन क्या होती है देखो, CH एक एल्कीन दूसरी एल्कीन, उनको आपस में रिएक्ट कराया तो क्या हुआ, इनका इनका बॉन्ड ब्रेक हुआ, इनका इनका बॉन्ड ब्रेक हुआ और नए बॉन्ड्स आपस में फॉर्म हो गए। तो कुछ इस तरीके से आपकी रिएक्शंस करती हैं, कौन सी मैकेनिज्म होती है Olefin Metathesis रिएक्शंस की। अब देखो इसके बाद एक और पॉइंट देख लो, आपने फर्स्ट जनरेशन सेकंड जनरेशन के बारे में बात कर ली, हम लोगों ने फर्स्ट जनरेशन के बारे में बात करी, सेकंड जनरेशन के बारे में बात करी, तो अब बात कर लेते हैं कि ये है आपकी कौन सी है, ये है आपकी श्रॉक, ये है आपकी क्या, श्रॉक कैटलिस्ट, ये क्या है आपका श्रॉक कैटलिस्ट, ये क्या है आपका श्रॉक कैटलिस्ट। तो श्रॉक कैटलिस्ट की सिंथेसिस और उन सब चीजों से ज्यादा मतलब नहीं, इनका कंपैरिजन आपसे पूछ सकता है, वरना आपसे सिर्फ मेटाथेसिस ही पूछता है। और ये क्या है आपका, ये है आपका ग्रब्स कैटलिस्ट, ठीक है, आपका ये क्या है, ग्रब्स कैटलिस्ट। अब आप देख के बता सकते हैं कि ये फर्स्ट जनरेशन है, सेकंड जनरेशन है, थर्ड जनरेशन है, तो ये फर्स्ट जनरेशन है, एनहाइड्रोकार्बिन होगी तो सेकंड जनरेशन होगा, और ये पीएच और एच नहीं होगा, अगर यहाँ पर फिर से एक डबल बॉन्ड होगा तो नॉर्मल ग्रब्स कैटलिस्ट होगा, ठीक है। तो देखो ये पहले इसका क्या होता है आपका, ये बहुत हाई रिएक्टिविटी होती है इनकी, इनकी भाई बहुत लो रिएक्टिविटी होती है, इसकी वजह से इनको, लेकिन इनको हैंडल करना इजी होता है, इनको हैंडल करना इजी नहीं होता, बहुत एक्टिव होंगी तो हैंडल करना इजी नहीं होता है। लेकिन इनके पास हाई एक्टिविटी की वजह से क्या होती है, इनकी एप्लीकेशन बहुत ज्यादा होते हैं, ये टर्मिनल और इंटरनल एल्कीन्स दोनों को ब्रेक करके नए नए बॉन्ड्स बना सकते हैं। यहां पर उतनी अच्छी रिएक्टिविटी नहीं होगी इनकी, इनको एक तरीके से लैब में, इनको एक तरीके से इंडस्ट्री में ऐसे समझ सकते हो यूज किया जाता है। ये क्या कर सकती हैं, ये लो रिंग स्ट्रेन वाली रिंग्स को भी ओपन कर सकती हैं, मतलब फाइव मेंबर सिक्स मेंबर रिंग्स को भी ओपन करने के लिए आपका श्रॉक कैटलिस्ट यूज किया जाता हुआ दिखेगा। ये भाई ऐसा नहीं, इनको इनको स्ट्रेन चाहिए होगा। इसके बाद यहां पर क्या है, ये olefins with high steric and low electron density can undergo metathesis reaction. कुल मिलाकर वही बात है कि अगर ये बहुत हाई रिएक्टिव है तो ये किसी की भी ऐसी तैसी कर सकती है, लेकिन यहां पर अगर हम बात करें तो ये फंक्शनल ग्रुप्स के लिए बहुत सेलेक्टिव होती है। ये किसी, इनका मतलब ये नहीं होता, इनका मतलब होता है डबल बॉन्ड होना चाहिए, चाहे आपका OH लगा हो, ठीक है ना, ये इसके ऑक्सीजन को भी लेके ऐसे तैसी कर देंगे, चाहे सी डबल बॉन्ड ओ हो, चाहे वो एल्डिहाइड का हो, चाहे कीटोन का हो, चाहे एसिड का हो, ये सबके सी डबल बॉन्ड को कार्बन कार्बन बॉन्ड ही समझते हैं। लेकिन यहां पर क्या है, ये ग्रुप टॉलरेंस अच्छा करते हैं, जैसे एसिड हो गया, अल्कोहल हो गया, एल्डिहाइड हो गया, इनके साथ ये कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ आपके कार्बन कार्बन बॉन्ड की ऐसी तैसी ही ये करते हैं। तो ये बेसिकली बेसिक डिफरेंस होता है आपके श्रॉक और श्रॉक कार्बिन और आ, आपका ग्रब्स कैटलिस्ट के बारे में। तो इसीलिए इनमें जो मेटल्स की बात होती है ना, मेटल्स के कुछ पॉइंट्स, जैसे अगर मान लो कहीं पर रुथेनियम मेटल यूज किया जाता है तो रुथेनियम मेटल कहां यूज किया जाता है, अब आप देखते सुनते ही बता दोगे, ये है आपका ग्रब्स कैटलिस्ट, इसको यूज करते हैं हम लोग ग्रब्स कैटलिस्ट में, ठीक है ना, ग्रब्स कैटलिस्ट में। और आपका मॉलिब्डेनम किसमें यूज होता है, श्रॉक कार्बिन में, किसमें, श्रॉक कार्बिन में। और ये आपका ग्रब्स कैटलिस्ट को स्टार्टिंग में टंगस्टन के साथ यूज किया गया था, किसके साथ यूज किया गया था, टंगस्टन के साथ यूज किया गया था।
नहीं सॉरी स्रॉक को स्टार्टिंग में टंगस्टन के साथ यूज किया गया था, फिर उसको आ, क्या नाम है आपके मॉलिब्डेनम के साथ यूज कर लिया गया। तो दोनों ही केस में देखो इनकी एक्टिविटी बहुत ज्यादा है। अब देखो रुथेनियम मेटल सबसे ज्यादा decreasing order of the metathesis reaction की बात करा, ये सबसे पहले भाई आपके डबल बॉन्ड्स को पकड़ता है, उनके साथ रिएक्ट करता है। अब देखो ये डबल बॉन्ड की प्रायोरिटी यहां पर है, इसकी डबल बॉन्ड की प्रायोरिटी तो पांच नंबर पर है, तो इसलिए ये पहले एसिड्स की ऐसी तैसी करेंगे और अल्कोहल्स की, एल्डिहाइड्स की, वहां एसिड्स की, अल्कोहल की, एल्डिहाइड्स की, इसलिए आपको रुथेनियम मेटल वाला, इसीलिए आपको सिलेबस में क्या होता है ग्रब्स कैटलिस्ट देखने को बहुत मिलता है। लेकिन जैसा कि बताया गया कि एंजल के दो बर्ड्स हैं, मॉलिब्डेनम और रुथेनियम, तो इनका भी यूज है, ऐसा नहीं है कि इनका यूज नहीं है, इनको भी यूज करा जाता है इंडस्ट्री में। जब मान लो एसिड्स हो ही ना, एल्डिहाइड हो ही ना, आपका अल्कोहल्स हो ही ना, आपको पॉलीमराइजेशन करना है, आपको बहुत सारी चीजें बनानी है, तो वहां पर आपको मॉलिब्डेनम लेते हैं और फटाफट करा डालते हैं रिएक्शन। भले ही हैंडल करना इजी नहीं होता है लेकिन फटाफट करा देते हैं। अब देखो जैसा मैंने आपको बताया कि रिएक्टिविटी अच्छी क्यों होती है, क्योंकि रुथेनियम मेटल में जब हम लोग ये यूज कर रहे हैं, इसका मान लो देखो ये नॉर्मली मान लो अगर ये क्या है आपका ग्रब्स का फर्स्ट जनरेशन कैटलिस्ट है, क्या है ग्रब्स का फर्स्ट जनरेशन कैटलिस्ट है। मैकेनिज्म आप देख लो, ये जो मैकेनिज्म होती है ये इस तरीके से। तो ये सबसे पहले क्या करता है, अपने एक PCY3 ligand को लीव करके कुछ ऐसा एक्टिवेटेड फॉर्म बनाता है, और ये एक्टिवेटेड फॉर्म आपका एक एल्कीन के साथ रिएक्ट कर रहा है। रिएक्ट करने पे क्या हुआ देखो, पहले तो नॉर्मल कोऑर्डिनेशन हुआ, कोऑर्डिनेशन के बाद क्या हुआ आपका, यही मेटाथेसिस रिएक्शन में आपका रिंग बनी, यही रिंग मैकेनिज्म तो हम लोगों ने पढ़ी थी, हम लोगों ने यहां से पढ़ी थी, हम पूरे कॉम्प्लेक्स को नहीं बनाते थे, सिर्फ हम इतना इतना देख रहे थे, इतना इतना। तो ये कराने में मेटल का हाथ होता है यहां पर, अपने मन से नहीं रिंग बन जाती है। आया ये इसके साथ जुड़ा, रीअरेंजमेंट हुआ, और रीअरेंजमेंट होकर देखिए यहां पर ये आपका सब्स्टिट्यूट हुआ और ये एज अ प्रोडक्ट आपको लीव कर गया और वापस फिर से ये पहुंच गया। तो कुल मिलाकर जब आप फर्स्ट के फर्स्ट जनरेशन कैटलिस्ट में आप L को NHC से आपका N हेटेरोकार्बीन से चेंज करते हो जो कि बेटर इलेक्ट्रॉन डोनर है, तो वो फर्स्ट स्टेप को आसान कर देता है। इस वजह से आपका ग्रब्स के सेकंड जनरेशन कैटलिस्ट क्या होते हैं, और भी अच्छे होते हैं। ग्रब्स सेकंड जनरेशन कैटलिस्ट क्या होते हैं, और भी बेटर होते हैं, बेटर रिएक्टिव होती है, भले सेलेक्टिव होते हैं लेकिन रिएक्टिव इनिशियल रिएक्शंस बहुत अच्छी होती हैं। ऐसे बहुत सारी रिएक्शंस और भी होती हैं, और भी पढ़नी होती हैं, लेकिन ना वो हमारे सिलेबस में है और ना ही उनके बारे में ज्यादा हमें फोकस करना है। इस वजह से जितने मेन मेन पॉइंट्स हैं वो मैं आपको सारे आज कवर करा दे रहा हूं। अब कुछ इंपॉर्टेंट मेटाथेसिस रिएक्शंस देख लो। जैसे पहली आपकी रिंग ओपनिंग मेटाथेसिस रिएक्शंस आपके सामने एग्जाम में आ, आती हुई दिखती होंगी आपको, आप देखते होंगे। जैसे मान लो इसकी रिएक्शन आपसे कह रहा है आपके पास ये डबल बॉन्ड है, टर्मिनल अल्कीन है और यहां पर ये लिखा हुआ है, तो ये कौन सा कैटलिस्ट है, ये आपका ग्रब्स कैटलिस्ट है। ये क्या है आपका ग्रब्स कैटलिस्ट है, ग्रब्स कैटलिस्ट है। तो ग्रब्स कैटलिस्ट है, ये बेसिकली क्या करेगा, यहां पर सिस और ट्रांस दोनों बना सकता है। यहां पर आपका सिस जो प्रोडक्ट होता है वो मेजर प्रोडक्ट आपको देखने को मिलता है। तो आपको इन रिएक्शंस में मेजर माइनर सेलेक्टिविटी कुछ नहीं पढ़नी होती, क्योंकि ये अभी भी इतनी ज्यादा बहुत वेल नोन रिएक्शंस तो हैं, लेकिन हमारे सिलेबस में इतना नहीं कि सिस आएगा कि ट्रांस आएगा, आपको बस रिएक्शन करानी आनी चाहिए। ये बॉन्ड यहाँ पर बेसिकली ब्रेक होगा, देखो पहले तो ये रिंग ओपनिंग होगी, ये बॉन्ड यहाँ ब्रेक होगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ पर ब्रेक होगा, तो ये कुल मिलाकर ये ओपन हो जाएगी इस तरीके से, ऐसे ऐसे इस तरीके से ओपन होगी। और उसके बाद वो रिएक्ट करेगा इसके साथ, वो रिएक्ट करेगा इसके साथ, तो एक इसके साथ रिएक्ट कर लेगा और एक यहाँ पर मेटल लगा रह जाएगा। तो एक तरफ कार्बन कार्बन बॉन्ड और एक तरफ आपका वो एल्कीन बनकर आ जाएगा, ठीक है। इनके बारे में एक नोट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, वैसे इतनी ज्यादा रिएक्शन ये पूछी नहीं आती, लास्ट में जो बताऊंगा वो रिएक्शन ज्यादा पूछी जाती है क्या कि रिंग ओपनिंग रिएक्टर, अगर आपको लार्ज रिंग्स का अगर आपको कराना होता है तो more active catalyst such as Grubbs second generation catalyst काम कर सकता है। कि अगर आपको बड़ी रिंग्स का यूज करना है तो बड़ी रिंग्स को ओपन करना है, ये तो स्ट्रॉन्ग रिंग है, रिंग स्ट्रेन की वजह से आसानी से कर रहा है रिएक्शन। लेकिन अगर हम बात करें, लेकिन अगर हम बात करें किस चीज की, देखो यहाँ पर ये इसके साथ कनेक्ट हो रहा होगा तो यहाँ पर जो डबल बॉन्ड है वो यहाँ पर ये वाला डबल बॉन्ड आ गया इस जगह पर, ठीक है। देखो लेकिन अगर आपको हाई लेस रिंग स्ट्रेन वाली रिंग को कराना हो तो वहां पर ग्रब्स का सेकंड जनरेशन कैटलिस्ट क्या होता है, यूज में आता है और यूज किया जाता है। आगे बढ़ते हैं इसमें, जैसे अगर हम लोग बात करें दूसरी क्रॉस मेटाथेसिस रिएक्शन की, तो क्रॉस मेटाथेसिस रिएक्शन जैसे मान लीजिए आपने ऐसे यूज किया हुआ है कि आपने यहां पर ये आर आर, यहां पर आर सी एच और डबल बॉन्ड सी एच और आर, ठीक है। तो इस तरीके के अगर आप कैटलिस्ट यूज करेंगे तो यहां पर डिफरेंट काइंड ऑफ रिएक्शंस हो सकती हैं क्रॉस मेटाथेसिस रिएक्शन में, जैसे R dash C H double bond C H और आर डैश. अगर इनकी आपस में रिएक्शन कराओगे, या फिर आप ऐसे कह सकते हो कि टर्मिनल एल्कीन्स यूज कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, टर्मिनल एल्कीन्स यूज कर रहे हो, C H two C H two, इस तरीके की दो टर्मिनल एल्कीन्स को अगर यूज किया जाए तो टू टर्मिनल एल्कीन्स अगर आपस में यूज करें तो वहां पर टोटल तीन टाइप के ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स बन सकते हैं और टोटल सिक्स प्रोडक्ट्स बनते हैं। कितने बनते हैं? टोटल सिक्स प्रोडक्ट्स बनते हैं। ये ध्यान रखना, ऐसे क्वेश्चंस आपको बनाकर घुमाकर पूछ सकता है। अगर मान लो इसकी रिएक्शन इससे कराई जाए और यहां पर लिख दे साथ में आपका Grubbs first generation catalyst, Grubbs first generation catalyst लिख जाए और पूछे कितने number of products, number of products पूछ ले आपसे, तो आप समझ लेना यहां पर छह प्रोडक्ट्स बन सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये तो पहली बात तो ये ब्रेक हो बॉन्ड और ये खुद के साथ रीअरेंज हो जाए तो ऐसा बना सकता है। इसके बाद ये ब्रेक हो ये वाला सेंटर और ये खुद के साथ रीअरेंज हो जाए। इसके बाद यहां पर एथीन भी निकल सकती है, तो एथीन साइड प्रोडक्ट के तरीके उन प्रोडक्ट्स को हम लोग कंसीडर नहीं करते हैं, वो आपका मेटल के साथ कनेक्ट होकर निकल जाएगा। तो बेसिकली ये हो गया। और इसके बाद तीसरा क्या हो सकता है, ये आपस में रीअरेंज हो जाए, तो ये आपस में सिस ट्रांस, ये आपस में सिस ट्रांस, ये आपस में सिस ट्रांस, इस तरीके के आपको six major type of products आपको देखने को मिल सकते हैं। कौन मेजर बनेगा, कितना बनेगा, उससे हमें यहां पर ज्यादा कोई खास मतलब नहीं होता है।
बहुत सारी चीजें थी वो मैंने रिमूव कर दी हैं क्योंकि वो सिलेबस में ही नहीं है और वो आपको यहीं से आगे आपको पढ़ना होगा। जब आप लैब में ऑर्गेनोमेटालिक्स पढ़ने जाएंगे, अगर कहीं पर मेटाथेसिस रिएक्शन हो रही होगी तो आपको ये पॉइंट्स आते होंगे, तो बड़ी आसानी से आपको फिर खाली काम काम करना होगा। इंटरव्यू में आपको साइंटिस्ट जो भी आपके गाइड होंगे वो बड़े आसानी से रिक्रूट कर लेंगे। जैसे आपके सामने देखिए ring ring closing metathesis reactions, तो यहाँ पर ग्रब्स का सेकंड जनरेशन कैटलिस्ट यूज किया जा रहा है डीसीएम में, डाइक्लोरोमेथेन में। यहाँ पर इस तरीके से रिएक्शन होगी, और होगी कैसे ये रिएक्शन, ये रिएक्शन कैसे होगी, यहां पर आपके सामने देखिए आर डबल बॉन्ड इस तरीके से आपका सी होगा, वो जाएगा पहले एग्जाम कैसे होगी, नहीं समझ में आया तो नेक्स्ट लेक्चर में कमेंट करिएगा या फिर इसी लेक्चर में कमेंट करिएगा, मैं खुद आपको मैं बताकर समझा दूंगा। जैसे यहां पर देखिए श्रॉक कैटलिस्ट, तो श्रॉक कैटलिस्ट आप देख लीजिए रिंग क्लोजिंग के लिए इसको भी यूज किया जाता है। यहाँ पर ये है इस तरीके से, तो कुल मिलाकर ये डबल ये यहां पर आएगा और ये डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड बना लेंगे, तो कुल मिलाकर ये आपका प्रोडक्ट बनकर आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद जरा ध्यान से आगे देखते हैं। यहां पर देखिए ये भी ग्रब्स सेकंड जनरेशन कैटलिस्ट यहां पर यूज किया जा रहा है, ग्रब्स का सेकंड जनरेशन कैटलिस्ट यूज किया जा रहा है। ये कार्बन और ये कार्बन, आपको वो दोनों कार्बन पकड़ने और उनके बीच में डबल बॉन्ड बना देना है। डबल बॉन्ड बना दोगे तो बेसिकली बचेगा क्या यहाँ पर, यहाँ पर ये सी एच थ्री और यहाँ पर ये इसके बाद सी एच, देखिए C H three C H C H two, तो C H two C H C H three, ये आपका डाई प्रोडक्ट आपका निकल जाएगा और मेजर प्रोडक्ट आपके सामने ये बनकर आ जाएगा। ऐसे इस वाली रिएक्शन को देखिए, यहां पर ये ग्रब्स का सेकंड जनरेशन कैटलिस्ट है। पहले रिंग क्लोजर हो, रिंग क्लोजिंग होगी, पहले इनका आपस में क्या होगी, रिंग क्लोजिंग होगी, इसके बाद क्या होगी, या इसकी रिंग ओपनिंग होगी, फिर इसकी रिंग ओपनिंग होगी, फिर क्रॉस मेटाथेसिस होगी। तो कुल मिलाकर इसका कार्बन इसका कार्बन आपस में जुड़ता, इसका कार्बन इसका कार्बन खुलता और ये कार्बन इसके साथ डबल बॉन्ड, ये कार्बन इसके साथ डबल बॉन्ड, तो आपका फाइनल प्रोडक्ट क्या होगा, कुछ ऐसा बनकर आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चंस आपके सामने आते हैं, आपको कुछ नहीं करना होता, बस ये डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड लगा देने होते हैं। हम लोग स्ट्रक्चर देख के पगला जाते हैं। दूसरी तीसरी इंपॉर्टेंट और सबसे लास्ट आपकी मेटाथेसिस रिएक्शन है ईन आइन। जब आपके पास एल्कीन भी प्रेजेंट हो और एल्काइन भी प्रेजेंट हो, एल्कीन भी प्रेजेंट हो आपके पास, एल्काइन भी प्रेजेंट हो, इसकी ये सारी मैकेनिज्म आपको करके देखनी है। अगर नहीं समझ में आती है तो आप मुझे बताएंगे, वीडियो में कमेंट करेंगे, मैं आपको समझा दूंगा अगले नेक्स्ट लेक्चर में। जैसे आपके पास ये एल्काइन और एल्कीन है, ग्रब्स फर्स्ट जनरेशन कैटलिस्ट आपने डाला तो बेसिकली यहां पर क्या हुआ, ये इसके साथ जुड़ी, तो यहां पर ये डबल बॉन्ड उसके साथ इधर और ये डबल बॉन्ड, ये कार्बन, देखो यहां पर ये कुल मिलाकर देख सकते हो जो आपकी एल्कीन रहती होगी वो एल्कीन एक तरीके से ऐसे हो जाएगी, ऐसे यहां पर ये डबल बॉन्ड हो जाएगा और यहां पर ये डबल बॉन्ड उस एल्कीन के साथ, ये आपकी एल्कीन होगी और ये आपका एल्काइन होगा। ये क्या होगा, आपका एल्काइन होगा। कुछ इस तरीके से रिएक्शन होगी। आपको पता है पहले रिएक्शन कैसे होगी, पहले एल्कीन यहां पर आके मेटल जुड़ेगा, रिंग बनाएगा, फिर वो इसके साथ रिएक्ट करेगा, इस तरीके से ये रिएक्शन आपको आगे बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। जैसे मान लीजिए इसकी रिएक्शन, ये वाली रिएक्शन देखिए, पहले आप यहाँ पर आना, इस तरीके से जोड़ना, यहाँ पर आपका आरयू मेटल आएगा, फिर वो आरयू मेटल इसके साथ रिएक्ट करेगा और इस तरीके से आपके पास यहाँ से ऐसे बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, ये बॉन्ड ऐसे ब्रेक हो जाएगा और कुल मिलाकर यहाँ पर डबल बॉन्ड आएगा और फिर उसके बाद रुथेनियम मेटल कॉम्प्लेक्स को लीव कर देगा और आपके पास ये प्रोडक्ट बनकर आ जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्या है रिएक्शंस हैं जो कि आपको देखनी है। अब ऐसे ही ये रिएक्शन देख लो, ये रिएक्शन भी आपकी CSIR-NET में आ चुकी है, नहीं तो आएगी। देखो alkyne, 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 alkene, पहले ये आएगा ग्रब्स कैटलिस्ट, यहां पर जुड़ेगा इस तरीके से ऐसे ऐसे, फिर यहां पर क्या करेगा वो इसके साथ जुड़ेगा ऐसे ऐसे, फिर उसके बाद आगे फर्दर इस तरीके से रिएक्शन होगी। पहले ये इसके साथ जुड़ा, इसने क्या किया यहां पर इस तरीके से डबल बॉन्ड फॉर्मेशन कर दिया, डबल बॉन्ड फॉर्मेशन किया, इसके बाद ये मेटल यहां पर आ गया। तो कुछ इस तरीके से ये मैकेनिज्म आपको देखने को मिल सकती है। आपको ये सारी मैकेनिज्म क्या करनी है, खुद से ट्राई करनी है। ये जो पॉइंट्स थे मैंने आपको बता ही दिए, ये पॉइंट्स क्या थे मैंने आपको बता ही दिए। तो ये कुछ क्वेश्चन है आपके, इन पर डिपेंडेंट मैं क्वेश्चन कुछ नेक्स्ट क्लास में कराऊंगा, उसमें मैकेनिज्म आपको नहीं समझ में आएगी तो मैं बता दूंगा। कुल मिलाकर अब आपको क्या समझ में आ गया, कार्बीन समझ में आ गई, कार्बीन्स क्या होती है, और दूसरी क्या समझ में आ गई आपको, मेटाथेसिस रिएक्शन समझ में आ गई। तो कार्बीन और मेटाथेसिस कंप्लीट हो गई है। अब इसके बाद आपको बताया ना, ये हम मैंने आपको एक बात बताई कि मेटाथेसिस रिएक्शन या फिर जो आपकी N Hetero Carbenes होती हैं, इनको किसमें यूज किया जा रहा था, इनको यूज किया जा रहा था होमोजीनियस कैटलिसिस में। किसमें, होमोजीनियस कैटलिसिस में। और होमोजीनियस कैटलिसिस अगर आप पढ़ोगे, आपके सिलेबस में क्या है, आपके सिलेबस में PD catalysed cross coupling reaction है जो कि होमोजीनियस है, homogeneous, homogeneous, homogeneous cross PD catalysed reactions है। तो अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में आगे बढ़ेंगे, समझेंगे पहले कैटलिसिस क्या होती है और कैटलिसिस में कौन कौन सी कैटलिसिस रिएक्शन हमको पढ़नी है, उसमें कौन सी कपलिंग रिएक्शंस पढ़नी है, क्या क्या चीजें हम लोग को पढ़नी है। यहां तक हम लोगों ने अच्छी तरीके से लेक्चर को कंप्लीट कर लिया है। अब हम लोग की जो कपलिंग रिएक्शंस हैं वो कपलिंग रिएक्शन नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट होंगी और उसके बाद कपलिंग रिएक्शंस पढ़नी है बस, ठीक है। और भी कुछ रिएक्शन है स्पेसिफिक टाइप की, एक दो रिएक्शंस और हैं, जैसे आपकी पहले आपको कैटलिसिस पढ़ना है ना, तो कैटलिसिस में ही आएगा। कैटलिसिस समझना है आपको कि कैटलिसिस क्या है। कैटलिसिस में फिर हम लोग को समझना है होमोजीनियस कैटलिसिस क्या है, उसके बाद समझना है हेट्रोजीनियस कैटलिसिस क्या है। इसके बाद होमोजीनियस कैटलिसिस में, हेट्रोजीनियस कैटलिसिस में कुछ इंपॉर्टेंट कैटलिसिस रिएक्शंस हैं, जिसमें से एक है आपकी कपलिंग रिएक्शंस हैं, एक क्या है आपकी कपलिंग रिएक्शंस हैं। इन्हीं में से एक और रिएक्शंस आएंगे कि CH activation reactions, CH activation, CH activation, CH activation में फिर हम लोग क्या पढ़ेंगे, आपकी वेकर प्रोसेस होती है, आपकी इस तरीके की जो different different type of process है वो भी कैटलिसिस में आएंगे। कुल मिलाकर कैटलिसिस ही आपका पार्ट बचा हुआ है। इसमें आपकी कपलिंग रिएक्शंस और कुछ अलग रिएक्शन जैसे सुजुकी कपलिंग और नहीं जैसे आपकी हैक रिएक्शन हो गई, इस तरीके की कुछ स्पेशल आपकी सीएच एक्टिवेशन वाली रिएक्शन हम लोग को पढ़नी है। और कैटलिसिस के बाद फिर हम लोग का लास्ट में बचेगा, आप एक तरीके से समझ सकते हो आपके सैंडविच कंपाउंड्स आपको पढ़ने होंगे। क्या पढ़ने होंगे, सैंडविच कंपाउंड्स पढ़ने होंगे, या फिर कुल मिलाकर वही फेरोसिन, ये सब चीजें वो मेटल कार्बीन्स में ही आ जाती है, तो उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और मैं कोशिश करूंगा कि चार पांच लेक्चर में ही सारा का सारा चैप्टर क्या कर दूं, कंप्लीट कर दूं।
तो इतना था आज के लिए, ठीक है। इसके बाद उम्मीद करता हूं कि आपने, अरे शायरी करने कौन आ गया, कहते हैं खुदा ने जहां हमें सभी के लिए किसी न किसी को बनाया है, बनाया हर किसी के लिए तेरा मिलना उस रब का इशारा मानो मुझको बनाया जैसे तेरे ही किसी के लिए। अरे रे रे रे, ये तो माहौल बना दिया। सर बोर्ड एग्जाम कैंसिल करवा दो। मैं कैसे करवा दूं भाई बोर्ड एग्जाम? अब्दुल तेरे कौन बोल रहा है, तू पढ़। क्या है सर ने अच्छे से, सर अच्छे से पढ़ाइए, बहुत अच्छे से, ठीक है। तो बस इतने पॉइंट थे आज की क्लास के लिए। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। और thank you so much guys. Hopefully ये हो सकता है कि आज रात में आपकी क्लास हो, क्विज आपका आज रात में हो, तो उसके लिए आप सब लोग स्टे ट्यून्ड, स्टे कनेक्टेड। मिलते हैं कल फिर से, तब तक के लिए do watch it, do subscribe the YouTube channel of madchem classes and don't forget to share this video with everyone. Thank you so much. Good night from my side.